दोस्तों कैसे हो? तो मेरे एक और नई वीडियो में आप सभी को स्वागत है। आज चलते हैं फिर मीटर बॉक्स के ऊपर और मीटर बॉक्स में और भी कुछ जानकारियाँ देते हैं आप सबको। जैसे मीटर बॉक्स में इधर बहुत सारे लाइट होती है, ये इधर मीटर बॉक्स में जितने भी सारे जानकारी है आपको हम एक एक करके सब बताएंगे कि एक लाइट ही इसको, इसमें जितने भी तरह की सिस्टम है उसके बारे में, और मीटर बॉक्स में अगर कोई तरह का लाइट जलती है तो उसके बारे में बताएंगे कि वो क्यों जलती है, वो alert light Kya bata रहा है, क्यों अलर्ट कर रहा है, उसके बारे में बताएंगे। तो दोस्तों चलिए मीटर बॉक्स में चलते हैं और आप देखें। तो सबसे पहले हम चाबी ऑन कर लेते हैं और आपको मीटर बॉक्स में दिख रहा होगा। तो गाइस ये बीच में जो आपको ये लिखा हुआ दिख रहा है छब्बीस सौ तिरासी पॉइंट पाँच, ये रीडिंग बताता है। ये मीटर बॉक्स के ये इंजन कितने देर काम किया है, कितना देर चला है, वो घंटा बताता है। यहाँ छब्बीस सौ तिरासी घंटा पॉइंट पाँच है, यानी कि तीस मिनट, छब्बीस सौ तिरासी घंटा तीस मिनट ये वर्क कर चुका है इंजन अभी तक। उसके फर्स्ट में इधर जो ये पॉइंट दिखा हुआ है एक दो तीन चार पाँच छः, अभी छः पॉइंट है, ये सात पॉइंट तक रहता है दोस्तों। ये डीजल का मीटर है, ये डीजल का लेवल बताता है कि कितना डीजल है अभी। और ये साइड का आपको टेम्परेचर बताता है कि हाई लो इधर से नीचे अभी रहता है। तो आपको ऐसे भी मालूम होगा, जो देखिए इधर ऊपर रेड लगा हुआ है और ये डीजल का इधर नीचे रेड लगा हुआ है। रेड का मतलब आप समझते ही हैं कि रेड खतरे का निशान है। तो डीजल नीचे रेड इसलिए लगाया है क्योंकि नीचे से इधर कमी नहीं होना चाहिए डीजल में, और ये टेम्परेचर है तो टेम्परेचर ज़्यादा नहीं होना चाहिए, इसलिए उसमें ऊपर दिया है। अगर इतना पहुंचता है तो समझो मशीन को, मशीन से वर्क नहीं करना चाहिए, काम नहीं करना चाहिए, उसको बंद कर देना चाहिए। तो आप जान गए होंगे बीच में ये रीडिंग बता रहा है इंजन का वर्क, और ये जो है वो डीजल का लेवल बताता है, और ये टेम्परेचर का लेवल बताता है कि हाई है या लो है। अभी चार है, पाँच, छः, छः तक जाएगा तो पाँच तक जाएगा, छः तक तो चलेगा दोस्तों। अगर ये रेड तक जाएगा तो आप मशीन से काम करना बंद कर दें। उसके बाद हम दोस्तों चलते हैं इधर, ये आरपीएम है, ये आरपीएम बताता है कितने आरपीएम से चल रहा है। और इधर हम चलते हैं ये लाइट, ये लाइट की ओर। तो ये जो लाइट जल रही है, इस लाइट का मतलब है, तो ये दोस्तों अभी हमने चाबी सिर्फ ऑन किया है, इसीलिए एक दो तीन, तीन लाइटें जल रही है। अभी हम इसको अगर स्टार्ट करेंगे तो ये तीनों लाइटें बंद हो जाएगी, और अगर बंद नहीं होती है तो समझ लेना है कि इसमें कुछ गड़बड़ी है। तो सबसे पहले बताएंगे कि ये अभी हम सबसे पहले चाबी ये स्टार्ट करके दिखाते हैं, ये लाइट बंद हो जाएगी।
तो दोस्तों आप देख रहे हैं मशीन स्टार्ट हो चुकी है और लाइट भी बंद हो गई है। तो चलिए हम फिर चलते हैं वीडियो में। ये जो लाइटें दिख रही है आपको, ये है इंजन ऑयल का। तो दोस्तों ये इंजन ऑयल का बताता है कम है या ज़्यादा है। अगर आपको इंजन ऑयल कमी ज़्यादा है तो ये लाइट ऑटोमेटिक जल जाएगी। उसके बाद दोस्तों जो सेकंड वाली जो है ये बीच में दिख रहा होगा, ये है आपका टेम्परेचर बताता है, कूलेंट टेम्परेचर। अगर ये जो टेम्परेचर है ये अगर हाई हो जाएगी तो ऑटोमेटिक ये लाइट जल जाएगी। यानी कि ये लाइट जलने के बाद आप अगर देखते हैं तो मशीन से काम नहीं करना चाहिए, टेम्परेचर हाई हो जाता है तो इंजन में गड़बड़ी आ सकती है। उसके बाद थर्ड वाला चलते जो लाइट जल रही है वो है ट्रांसमिशन ऑयल प्रेशर। ट्रांसमिशन का ऑयल का प्रेशर बताता है हाई लो। अगर उसमें ऐसा कुछ गड़बड़ी है ट्रांसमिशन में तो उसमें भी ये लाइट जल जाएगी। उसके ऊपर दोस्तों एक और है लाइट बनी हुई, वो है ट्रांसमिशन लेवल बताता है वो कम है या ज़्यादा है। ये ट्रांसमिशन प्रेशर है और ये लेवल है, ठीक है। तो इसमें भी अगर ट्रांसमिशन ऑयल कमी है या ज़्यादा है तो भी लाइट जल जाएगी। उसके बाद चलते हैं दोस्तों इस साइड में, तो ऊपर में आपको बैटरी दिख रहा होगा लगा, जला हुआ लाइट। तो ये जो बैटरी का निशान है उसका ये है कि अगर ये मशीन स्टार्ट है और ये लाइट जल रही है तो इसका मतलब है कि चार्जिंग में किधर भी फॉल्ट है, यानी चार्जिंग नहीं ले रहा है बैटरी, अल्टरनेटर से करंट नहीं दे रहा है। और उसके नीचे भी इधर एक और है, पी लिखा हुआ होगा, आपको दिख रहा होगा पी। इस ये साइन बताता है अगर ये जल जाए तो इसका मतलब है कि आपका हैंड ब्रेक लगा हुआ है मशीन का। ये ये हैंड ब्रेक जो है ऐसा अगर लगा रहे और आप मशीन स्टार्ट करते हैं तो ये जल जाएगी। तो आपको समझ लेना चाहिए कि आप मेरा हैंड ब्रेक लगा हुआ है, तो इसको फिर से हैंड ब्रेक को नीचे डाउन करके आप मशीन आगे बढ़ा सकते हैं। इसके बाद दो और है दोस्तों, इसके नीचे है ये। तो दोस्तों ये जो नीचे दिख रहा है आपको ये एयर फिल्टर का है। जो बोनेट खोलने के बाद उधर जो एयर फिल्टर रहता है उसमें भी कुछ अगर गड़बड़ी है, उसमें ज़्यादा धूल मिट्टी या कुछ है और तो ये लाइट जल जाएगी। उसके ऊपर एक और है, वो रहता है ये सेपरेटर, वाटर सेपरेटर का। जो आप देख रहे हैं इधर आगे इंजन के पास, वो डीजल फिल्टर के पास एक वाटर सेपरेटर भी रहता है जिसमें पानी और डीजल दोनों रहता है। तो उसमें भी कचरा वगैरह पानी वगैरह हो आ जाने के बाद ये लाइट जल जाएगी। उसके बाद दोस्तों हम चलते हैं इधर, ये जो हैंड हैंड एक्सलेटर है, इससे हम पीछे का काम करते हैं हैंड एक्सलेटर करके लगा के। तो ये हैंड एक्सलेटर है और उसके नीचे तीन स्विच दिया हुआ है जो लाइटें की है। ये लाइट ये लाइट जलाने से आगे की जो ऊपर का जो लाइट है वो एक, दो, वो दोनों लाइट जल जाएगी। और ये जो लाइट बीच वाला दिया हुआ है स्विच, इसका पीछे का लाइट है, आपको दिख रहा होगा, दो इधर का है और दो इधर है। तो इसका सिस्टम दो बार दिया हुआ है, एक बार जलाने से दो लाइट जलेंगी और दो बार फिर इसको दबाने से चारों लाइट जल जाएगी। उसके बगल में दोस्तों आप देख रहे हैं ये स्विच, ये केपीसी का है, ये केपीसी का है, ये जो केपीसी है वो इसके लिए स्विच ऑन करके और केपीसी को लेफ्ट या राइट किया जाता है। तो दोस्तों इसके बारे में भी हम एक वीडियो बनाएंगे कि केपीसी को इधर दायां बायां कैसे करते हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल मीटर बॉक्स के बारे में बता रहे हैं। तो मीटर, मीटर बॉक्स में तो दोस्तों ये है मीटर बॉक्स की पूरी जानकारी और आशा करता हूँ कि आप समझ गए होंगे। नीचे देखिए लिखा हुआ है check fuel level before engine start, यानी कि मशीन स्टार्ट करने से पहले, यानी इंजन स्टार्ट करने से पहले फ्यूल यानी कि तेल का लेवल चेक कर लें, डीजल का लेवल चेक कर लें कि कम है या ज़्यादा है। क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि हम लोग मशीन बंद कर देते हैं और डीजल बहुत कम होता है, तो स्टार्ट करने के बाद एयर ले लेता है। तो दोस्तों चलिए इसी तरह हम नए-नए वीडियो लाते रहेंगे आप लोगों के लिए। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, और तो जाइए आप लोग मौज कीजिए। उससे पहले यार आप लोग जा रहे हो, सब्सक्राइब तो कर दो यार, सब्सक्राइब लाइक भी नहीं करते, सब्सक्राइब भी नहीं कर रहे हो।